दोस्तों, इस वीडियो में मैं आज बात करने वाला हूं लावा फ्लिप के बारे में। जी हाँ, लावा का flip phone. जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं बहुत अफोर्डेबल गैजेट्स के रिव्यू करूंगा, तो आज मैं इस गैजेट को रिव्यू कर रहा हूं। आप देख पा रहे होंगे, उसको ज़रा मैं पास से दिखाता हूं। ये एक फ़ोन है जो ऐसे फोल्ड हो जाता है। <laughs> ये इस तरह के फ़ोन पहले चला करते थे, अब नहीं चलते। लेकिन ये एक फ़ोन मुझे मिला है जो कि शायद आपको पसंद आ सकता है, अफोर्डेबल उसमें, क्योंकि आजकल सभी लोग वो स्क्रीन वाले फ़ोन लेकर चल रहे हैं। यूनिकनेस एकदम ख़त्म सी हो गई है। अगर आप दूर से किसी को फ़ोन पे बात करते हुए देखें तो आप बता नहीं सकते कि वो कौन सा फ़ोन इस्तेमाल कर रहा है। इस चीज़ को बदलते हुए अगर आप सिर्फ कॉलिंग के लिए, वायरलेस एफएम के लिए, ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्ड के लिए और एक अलग फॉर्म फैक्टर के लिए बारह सौ रुपये दे सकते हैं तो ये फ़ोन आपका हो सकता है। जी हाँ, ये फ़ोन बारह सौ रुपये का है। मैक्सिमम रिटेल जो इसका रिटेल प्राइस है वो चौदह सौ रुपये है, लेकिन आप इसे बारह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये इसी के आसपास खरीद सकते हैं। इसी रेंज में ये आता है। लावा का flip phone है। अब इसके बारे में बात करते हैं, इसमें क्या क्या है। पहले तो मैं इसका लुक दिखाता हूँ आपको पास से। तो मैं ज़रा फ़ोन पे ही फोकस करने की कोशिश करता हूँ। ये मेरे फेस पर फोकस कर रहा है। तो देखिए ऐसा है ये फ़ोन, ऐसे फोल्ड हो जाता है, इतना छोटा सा है ये, ऐसे ऐसे आप देख सकते हो। इसके पीछे कैमरा भी है और ये कैमरा डिजिटल कैमरा है <laughs> मतलब कोई मेगापिक्सल वैसा कुछ ज़ीरो पॉइंट थ्री मेगापिक्सल होगा, ठीक है। ऐसा दिखता है, ऐसे फोल्ड हो जाता है। हाँ, अब इसके फीचर के बारे में बात करते हैं, क्या फीचर मिलते हैं। देखो बेसिक जो भी आपको बेसिक फीचर फ़ोन में जो मिलते हैं वही मिलते हैं इसमें। बस यहाँ पर एक चीज़ और मिलती है कि यहाँ पर एक एलईडी नोटिफिकेशन मिलता है। ये एलईडी लाइट है जो कि जब कॉल वगैरह आती है तो जलती है, मैसेज आती है। क्योंकि स्क्रीन बंद है तो पता नहीं रहता है कि कब क्या आया है, तो ये नोटिफिकेशन जलता है। फिर आप इसे अपने फ़ोन को ऐसे खोल सकते हैं और बात कर सकते हैं। इसमें ब्लूटूथ है, वायरलेस एफएम है और बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर। आ, मैं इसके मेन्यू में आपको यहीं दिखा देता हूँ लाइव, क्योंकि इतना कुछ ज़्यादा है नहीं। बैलेंस इसमें जीरो रुपये है मेरे, <laughs> कोई बात नहीं। एयरटेल का सिम डाल रखा है मैंने, मैं टेस्टिंग पर्पज़ के लिए वो यूज़ करता हूँ। हाँ, तो ये देखिए फीचर का अंदाज़ा लग जाएगा आपको, क्योंकि ज़्यादा फीचर है नहीं इसमें। देखो ये कॉल लॉग्स, ये कैलेंडर है शायद, ये उल्टा दिखाई दे रहा है मुझे, ये कैमरा है, ठीक है। ये देखो नीचे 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 सेटिंग में देखो आप, ऐसे ऐसे है, ये सेटिंग है, ठीक है। वायरलेस एफएम भी है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। किन लोगों को लेना चाहिए, तो मैंने आपको बता दिया, जिन लोगों को फॉर्म फैक्टर बदलना है उनको ले लेना चाहिए। ये लावा का फ़ोन है, ये मेड इन इंडिया है, और क्या चाहिए भाई, ठीक है। आइए इसका क्लोज लुक देखते हैं और इसके बारे में और बात करते हैं।
तो यहाँ पर ये फ़ोन है, जैसे कि आप देख सकते हैं, ऐसे फ्लिप होके ये खुल जाता है। इसके फीचर के बारे में बात करूँ तो भाई इसकी जो स्क्रीन है वो 2.4 इंचेस की है, नॉर्मल, कोई OLED वगैरह तो आप इसमें एक्सपेक्ट कर नहीं सकते। पास से देखो कॉल लॉग्स वगैरह हैं, जो कॉल गई हैं आई हैं वो पता चल जाएंगे आपको, ठीक है। कॉन्टैक्ट वगैरह भी हैं इसमें, सेव कर सकते हो। बत्तीस जी बी तक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो। इसमें वायरलेस एफएम है, कैमरा भी है इसमें, तो कैलकुलेटर भी है, और ये सारी चीज़ें जो भी आ, होते हैं फाइल मैनेजर सेटिंग में देखो डुअल सिम लगता है इसमें, जो मिनी वाला सिम होता है वो दो लगा सकते हो आप आराम से, जैसे आपके पास दो सिम है कॉलिंग वाले। कॉलिंग पर्पज़ के लिए तो बहुत ही बढ़िया फ़ोन है ये, एकदम स्टाइलिश है। देखो ब्लूटूथ है तो मतलब ब्लूटूथ से फाइल वगैरह भेज सकते हो और कोई ब्लूटूथ हेडसेट वगैरह भी पेयर कर सकते हो। ये इसका नहीं है, जो पुरानी घड़ी उसके फ़ोटो खींचे हुए हैं वही डले हुए हैं इसमें, तो उसका अंदाज़ा लग जाएगा। वीडियो प्लेयर भी है इसमें, हालांकि इसमें वीडियो तो कोई प्ले करना चाहेगा नहीं, बट स्टिल अगर आप चाहो तो यह थ्री जी पी की और एम पी फोर की लो रेजोल्यूशन की वीडियोस इसमें चल जाएंगी। फाइल मैनेजर में खोल के दिखाता हूँ, हर तरह की फाइल डाल रखी है इसमें। देखो ये मेरा पासपोर्ट साइज़ फोटो, फोटो है, ये खुल गया बड़े आसानी से क्योंकि रेजोल्यूशन इसमें इसका थोड़ा कम था। मैं फुल एकदम फुल एच डी वीडियो प्ले करने की कोशिश करता हूँ, सिर्फ आवाज़ आई है इसमें, ये चली नहीं है वीडियो क्योंकि ये फोर के वीडियो थी शायद। <laughs> तो फोर के वीडियो और टेन एटी पी वीडियो तो इसमें आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते चलाना, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाई रेजोल्यूशन की इमेजेस भी आप इसमें नहीं खोल सकते जो डी एस एल आर से डायरेक्ट क्लिक की गई हों, जो दस एम बी की हों। तो जाहिर सी बात है यार, दस एम बी की फ़ाइल कहाँ ओपन होगी इस छोटे से फ़ोन में। बाकी ऑटोमेटिक call recording वगैरह सब है इसमें, अगर आप call recording वगैरह करना चाहो तो उस चीज़ के लिए हिसाब से तो बहुत ही बढ़िया फ़ोन है ये, ठीक है। ये बहुत ही सही फ़ोन है, अगर आप चाहो ख़रीदना, फॉर्म फैक्टर बदलना अपना और एकदम स्टाइलिश दिखना तो आप इस फ़ोन को ख़रीद सकते हो। नहीं खरीदना तो मत खरीदो। देखो यहाँ पीछे एलईडी लाइट भी है इसके, ऐसा दिखता है ये, सब कुछ आपके सामने रख दिया भाई। दोस्तों अगर आपको साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING COURSES हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। ये हैकर्स कैसे हैक करते हैं, इनसे बचना कैसे है, आप बहुत सिक्योर रह सकते हो, सेफ रह सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करो और उन कोर्सेज़ को ज़रूर बाय करो। चैनल को सब्सक्राइब करो, ये तो बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करो। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में और मैं ऐसे ही गैजेट्स लेकर आता रहूँगा। Thank you so much and good bye.